नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube चैनल अलाइनमेंट गुरू की एक और नई वीडियो में। और दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे Steering Angle Sensor के बारे में, जो एक सेफ्टी फीचर्स है। तो वैसे आपको पता ही है कि गाड़ियों में अब तरह तरह के सेफ्टी फीचर्स आने लगे हैं। उन्हीं में से एक फीचर्स होता है Steering Angle Sensor का। कुछ गाड़ियों में हाइड्रोलिक आता है, लेकिन अब ज़्यादातर गाड़ियों में EPS electronic power steering system आता है और उसमें ये फीचर्स भी होता है Steering Angle Sensor का। तो ये Steering Angle Sensor किस तरह काम करता है और अगर ये सही से काम ना करे तो हमें कार चलाने में क्या दिक्कत होती है या मैकेनिक को क्या प्रॉब्लम आती है इनको सुधारने में, सर्विस करने में, वो सारी बातें करेंगे। और ज़्यादातर जो हमारे अलाइनमेंट मैकेनिक हैं उनको भी बहुत सारी दिक्कत आती है Steering Angle Sensor से जुड़ी हुई। तो उस सारी चीज़ों के बारे में आज डिस्कस करेंगे। मैं हूं लीला सिंह, आपकी कार का व्हील अलाइनमेंट एक्सपर्ट, और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अलाइनमेंट गुरू। तो सबसे पहले बात करते हैं Steering Angle Sensor क्या है। देखिए, गाड़ियों में बहुत सारे अडास फीचर्स भी आ रहे हैं। अडास फीचर्स का क्या मतलब है? एडवांस ड्राइवर असिस्टेंट सिस्टम, यानी बहुत सारे फीचर्स, जो बहुत सारे सेंसर हैं, फीचर्स हैं, उनको मिलाकर एक अडास फीचर सिस्टम बनाया जाता है। जो आजकल गाड़ियां ड्राइवरलेस होती हैं, यानी बगैर ड्राइवर के भी चलती हैं, वो अडास फीचर से ही चलती हैं। तो अडास फीचर को एक बहुत सारे फीचर्स को मिलाकर अडास फीचर को बनाया जाता है, जिसमें बहुत सारे सेंसर, कैमरे, रडार, ये सारी चीज़ें होती हैं और उनको जोड़कर एक अडास सिस्टम बनाया जाता है। लेकिन आज बात करेंगे Steering Angle Sensor के बारे में, जो एक अडास फीचर का ही सपोर्टिंग फीचर्स है, यानी एक सेफ्टी फीचर भी है, अडास को सपोर्ट करने वाला भी फीचर्स है। वैसे गाड़ियों में बहुत सारे फीचर्स होते हैं, जैसे ABS, anti lock braking system, EBD, electronic brake distribution system, cruise control, ESC, electronic stability control, बहुत सारे फीचर्स हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं Steering Angle Sensor क्या है। तो steering angle sensor steering wheel की एक्टिविटी को जोड़ता है ईसीओ से। जो हमारी Steering wheel की एक्टिविटी है उसको ईसीओ से जोड़ता है और जोड़ने का काम करता है ये Steering Angle Sensor. तो steering angle sensor basically steering की पोजीशन और स्टीयरिंग को टर्न करने की दर को मापता है।
और ये स्टीयरिंग कॉलम में लगा होता है। तो स्टीयरिंग की पोजीशन को मेजर करता है, मापता है, रीड करता है और स्टीयरिंग को टर्न करने की दर, टर्न करने की जो रेट है, पावर उसमें कितनी लग रही है, उसमें कितनी फोर्स लग रही है, उसमें कितना टॉर्क लग रहा है, उस चीज़ को मापता है। अब इससे फ़ायदे क्या हैं? तो देखिए, एक ये सेफ्टी फीचर है जो गाड़ी की हैंडलिंग को इम्प्रूव करता है। गाड़ी आउट ऑफ कंट्रोल होती है तो उस कंडीशन में ये ड्राइवर को सपोर्ट करता है, ड्राइवर को इंडिकेट करता है और गाड़ी को सीधी चलाने में, कंट्रोलिंग में मदद करता है। तो ये इसके बेनिफिट्स हैं। और इसके नुकसान की बात करें तो ये अगर डाटा गलत देता है तो गाड़ी की हैंडलिंग की प्रॉब्लम रहती है, गाड़ी इधर उधर भागती है या गाड़ी चलाने में बहुत परेशानी होती है। तो अब बात करते हैं कि अगर इसके ख़राब होने से या इससे रिलेटेड कोई भी गाड़ी में प्रॉब्लम आती है, स्टीयरिंग से जुड़ी हुई या Steering Angle Sensor से जुड़ी हुई, तो मैकेनिक लोग या जो हमारे कार ओनर हैं वो कैसे समझें और क्या प्रॉब्लम आती है उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहली चीज़ है गाड़ी की हैंडलिंग। अगर ये डाटा गलत देता है तो गाड़ी की हैंडलिंग यानी कंट्रोलिंग ख़राब हो जाती है, गाड़ी लेफ्ट को या राइट को अपने आप भागती है, टर्न करती है। इसमें क्या चीज़ ख़राब हो सकती है ये हम गाड़ी को चलाकर भी पता लगा सकते हैं, एक आइडिया लगा सकते हैं। वैसे अगर ये ख़राब हो जाता है, अपना काम करना बंद कर देता है, तो गाड़ी के क्लस्टर मीटर में इसका इंडिकेशन आ जाता है, इसकी लाइट आ जाती है स्टीयरिंग वाली, जिससे हमारे ईपीएस में जो भी कोई गड़बड़ी है उससे जुड़ी हुई कोई भी समस्या है वो हम चेक कर सकते हैं एक स्कैनर के द्वारा। और अगर ये ख़राब नहीं होता है लेकिन डाटा गलत देता है तो फिर लाइट वाइट कुछ नहीं आती है, लेकिन गाड़ी को चलाने में प्रॉब्लम आती है। अब गाड़ी को क्या प्रॉब्लम आती है, जैसे मान लीजिए गाड़ी लेफ्ट या राइट भागती है तो हम कैसे पहचानें कि Steering Angle Sensor की प्रॉब्लम है या अलाइनमेंट की प्रॉब्लम है या कोई और प्रॉब्लम है। तो सबसे पहली जो प्रॉब्लम है वो है स्टीयरिंग कैलिब्रेशन की। हमारा जो स्टीयरिंग है वो एक सेंटर पोजीशन में रखकर उसको कैलिब्रेट कर देते हैं, तो उसके हिसाब से वो जो स्टीयरिंग की पोजीशन है उसको रीड करता रहता है और जो स्टीयरिंग लेफ्ट या राइट टर्न कर रहा है, कितने उसमें फोर्स लग रही है, वो सारी चीज़ रीड करता है और ये सारा डाटा ईसीयू को देता है।
बीच में एक और फीचर्स होता है इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल, वो भी इससे जुड़ा होता है। ये सारे फीचर्स उसको देता है और उसके द्वारा ईसीयू को पहुंचते हैं। तो हमारी इसमें कोई भी डाटा जाता है वो ईसीयू को जाता है और उसी ईसीयू उसी हिसाब से हमारी गाड़ी की हैंडलिंग को कंट्रोल करता है, स्टीयरिंग को कंट्रोल करता है। तो सबसे पहला जो काम है इसका खराब होने का या बिगड़ने का या डाटा रीडिंग गलत देने का, वो है स्टीयरिंग कैलिब्रेशन। अगर ये अपनी पोजीशन से, से हट जाता है, यानी कैलिब्रेट नहीं होता है, लेफ्ट में या राइट में चला जाता है, उसका कैलिब्रेशन आउट हो जाता है, तो उसी हिसाब से जो हमारा स्टीयरिंग है चलाने पर उसी डायरेक्शन में जाता है जिधर ये कैलिब्रेट होता है। जैसे मान लीजिए कोई गाड़ी में प्रॉब्लम आई, कहीं गड्ढे वड्ढे में गाड़ी गई या कहीं सस्पेंशन का काम हुआ और ये इसका कैलिब्रेशन ख़राब हो गया, लेफ्ट की तरफ हो गया, तो हमारा चलाने में Steering wheel लेफ्ट की तरफ हरदम भागता रहेगा, यानी हमारी गाड़ी की कंट्रोलिंग ख़राब हो जाएगी। इसका सॉल्यूशन ये है कि इसको कैलिब्रेट किया जाता है दोबारा से, यानी रीसेट किया जाता है। इसका जो कैलिब्रेशन है उसको रीसेट किया जाता है, उसी जेन्युइन पोजीशन में इसको रीसेट किया जाता है, लाया जाता है। पहला तो ये है। दूसरा है, गाड़ी ये सीधा रहता है अपनी पोजीशन में, लेकिन गाड़ी हमारी पुल करती है, तो उसमें क्या होता है, हमारा जो Steering wheel है वो सेंटर में नहीं होता है। अब सेंटर क्या होता है Steering wheel का, हमारे जो दो व्हील हैं आगे के वो जुड़े रहते हैं स्टीयरिंग से, स्टीयरिंग से कनेक्ट होते हैं, और जो सीधे व्हील जहां होते हैं वही पोजीशन में हमारा जो Steering wheel है वो सीधा रहेगा, वो स्टीयरिंग का सेंटर हो गया। अब स्टीयरिंग का सेंटर मान लीजिए बिगड़ गया, पहिए हमारे ऐसे हो गए और या ऐसे हो गए, तो Steering wheel का जो सेंटर है वो आउट हो जाएगा, लेफ्ट में चला जाएगा या राइट में चला जाएगा। लेकिन जो Steering Angle Sensor की पोजीशन है वो वही है, स्टीयरिंग को वहीं रखने की। तो Steering wheel राइट में चला गया, सेंटर उसका राइट में हो गया, तो वो उस पॉइंट को रीड करता रहेगा कि राइट में है और अपनी तरफ खींचता रहेगा, यानी लेफ्ट की तरफ खींचता रहेगा, अपनी सेंटर पोजीशन की तरफ खींचता रहेगा, तो फिर गाड़ी हमारी लेफ्ट को पुल करेगी। तो ये प्रॉब्लम इस तरह से इनमें आती है। ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आपको गाड़ी की Alignment करनी पड़ेगी, Alignment की एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी, और उस एडजस्टमेंट में जो Steering wheel का सीधा रखते हुए Steering wheel को सही सेंटर पोजीशन में लाना है जिससे हमारा Steering Angle Sensor कैलिब्रेट है, उस पोजीशन में लाना है, तब गाड़ी के व्हील सही होंगे और हमारा स्टीयरिंग पोजीशन भी सही होगी और Steering Angle Sensor का जो पोजीशन है वो भी सही होगा। ये तीनों चीज़ सही होंगी तब आपकी गाड़ी एकदम फर्स्ट क्लास चलेगी, सीधी चलेगी, स्टीयरिंग को छोड़ने पर गाड़ी सीधी चलेगी। इसके बारे में ज़्यादातर जो कार ओनर हैं उनको भी नहीं जानकारी होती है और जो हमारे मैकेनिक भाई हैं उनको भी कई बार नॉलेज नहीं होती है या नहीं समझ में आता है कि गाड़ी में जो प्रॉब्लम है पुलिंग की या एक तरफ भागने की, वो अलाइनमेंट की वजह से है या कैलिब्रेशन की वजह से है, तो उसको वो जज नहीं कर पाते हैं। इसी बीच एक और थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है टायर की वजह से। टायर की जो हमारी टेंडेंसी होती है वो लेफ्ट या राइट किसी तरफ खींचने की हो सकती है, जिसकी वजह से हमारी गाड़ी लेफ्ट को या राइट को टर्न कर, करती है अपने आप। उसमें गाड़ी एक तरफ पुल करती है लेफ्ट को या राइट को, जहां टायर की टेंडेंसी होती है। लेकिन Steering wheel हमारा सीधा रहता है, जो Steering wheel का सेंटर है वो भी सेंटर में रहता है और जो स्टीयरिंग का कैलिब्रेशन है वो भी सेंटर में रहता है, लेकिन गाड़ी पुल करती है। जब हम गाड़ी को एक पकड़ के रखते हैं तब गाड़ी सीधी चलती है। तो ये ऐसी कंडीशन भी आती है। तो ऐसी कंडीशन के लिए हमें टायर को रोटेट कर लेने चाहिए, लेफ्ट का राइट और राइट का लेफ्ट, या पीछे के टायर अदल बदल करके देख लेने चाहिए। उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता है तो फिर आगे स्टीयरिंग कैलिब्रेशन या व्हील अलाइनमेंट के बारे में देखना पड़ता है। तो अगर हमें स्टीयरिंग पकड़ के रखना पड़ता है एक एंगल में, राइट को या लेफ्ट को, तो फिर Steering wheel का जो सेंटर है वो सही नहीं है, जिससे वो गाड़ी एक तरफ खींचता है सेंसर। अगर हमारा Steering wheel सेंटर में नहीं रहता है, एक तरफ ही भागता है, तो फिर वो स्टीयरिंग कैलिब्रेशन की प्रॉब्लम होती है। तो इस तरह से कुछ आइडिया लगाया जाता है कि कहाँ क्या प्रॉब्लम है, Steering wheel से जुड़ी हुई है, Steering Angle Sensor से जुड़ी हुई है या व्हील अलाइनमेंट से जुड़ी है। इस तरह से हम अपनी गाड़ी की जो कोई प्रॉब्लम है उसको फाइंड आउट कर सकते हैं, उसका सॉल्यूशन ले सकते हैं। तो दोस्तों आज ये छोटी सी जानकारी थी। आपको ये जानकारी कैसी लगी है और जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।